दोस्तों, अगर आप एक लैपटॉप खरीदते हो तो लैपटॉप को आप बाद में कैसे चलाओगे, बिल्कुल शुरुआत से आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। लैपटॉप को स्टार्ट कैसे करते हैं, उसके बाद में कैसे इसका माउस काम करता है, हर एक चीज़ मैं आपको आज के इस वीडियो के अंदर बिल्कुल सरल भाषा के साथ बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्जुन और आप देख रहे हैं चैनल SGS EDUCATION. यहाँ पे दोस्तों मैं आपको वीडियो तो बिल्कुल डिटेल के साथ बताऊंगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए अब हम शुरू करते हैं कि कैसे आपको लैपटॉप पहले स्टार्ट करना है और कैसे क्या करना रहता है। तो दोस्तों ये है एचपी का लैपटॉप। आइए इस लैपटॉप को हम क्या करते हैं, इस तरीके से खोलते हैं। ये मैंने क्या किया, इस लैपटॉप को इस तरीके से खोल दिया, ठीक है। उसके बाद में देखते हैं कि लैपटॉप को हम कैसे चालू कर सकते हैं, कैसे हम ऑन करेंगे। तो थोड़ा सा एक बार यहां पर मैं आपको जूम करके दिखाता हूं। देखिए लैपटॉप के यहां पर आपको एक पावर ऑन का बटन मिलेगा। हर एक लैपटॉप का अलग-अलग हो सकता है, किसी के आपको सेंटर में दिखेगा, किसी के साइड में दिखेगा, लेकिन आप सिंबल को याद रखिए। पावर ऑन का जो सिंबल होता है वहां पर आपको एक बटन मिलता है। सिंपली एक बार आप इस बटन को ऐसे दबा दीजिए तो आपका जो विंडोज होगा, जो लैपटॉप है, वो ऑन होना शुरू हो जाएगा। अभी देखिए यहां पर इस लैपटॉप के अंदर विंडोज 10 है तो वो बूट होना शुरू हो चुका है, ठीक है। तो यहां पर ये जब तक लोड हो रहा है, यहां पर मैं आपको एक बार इसके कीबोर्ड के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं। नॉर्मल जो हमारे कंप्यूटर्स होते हैं उनका जो कीबोर्ड होता है उसी प्रकार का यहां पर भी आपको कीबोर्ड दिखाई देता है, लेकिन इसका जो माउस होता है वो थोड़ा सा अलग होता है। लेकिन अभी हमने इसके अंदर क्या कर रखा है कि पासवर्ड लगा रखा है। तो मैं क्या करूंगा, यहां से देखिए इस तरीके से पासवर्ड एंटर करूंगा और उसके बाद में मैं एंटर कर दूंगा। तो यहां पर मेरा जो लैपटॉप है वो पूरा लॉगिन हो चुका है, यानी कि अब इस लैपटॉप को हम चला सकते हैं। लेकिन आइए इसके जो कीबोर्ड जो होता है वो तो बिल्कुल सेम होता है, लेकिन इसका जो माउस है वो थोड़ा सा अलग होता है। यहाँ पर एक बार मैं आपको कंप्यूटर का जो माउस होता है वो भी दिखा देता हूँ। थोड़ा सा जूम आउट करते हैं। अब यहाँ पर देखिए जो हमारा कंप्यूटर का जो माउस होता है उसके देखिए यहाँ पर आपको एक राइट बटन मिलता है, एक लेफ्ट बटन मिलता है, बीच में स्क्रॉल और मिडल बटन होता है। उसी प्रकार से देखिए लैपटॉप के अंदर भी होता है। यहाँ पर मैं आपको लैपटॉप के अंदर भी बताता हूँ। लैपटॉप के अंदर देखिए ये जो पूरी स्क्रीन आपको दिख रही है ना, पूरी टच के अंदर होती है। आपको कुछ भी चीज़ है ना, अगर आप उधर उधर मूव करना चाहते हैं तो यहाँ पर पूरा टच के अंदर होता है। अगर मैं यहाँ पर इस फिंगर को इस तरीके से करता हूँ तो वहां पर आप माउस का एरो देख सकते हो, वो इधर उधर मूव होता है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर भी आपको उसी प्रकार से राइट और लेफ्ट बटन मिलता है। अगर मैं इस बटन को दबाता हूं तो वहां पर देखिए आपका जो राइट बटन दबाने पर जो ऑप्शन आता है, जैसे यहां पर मैं आपको रिफ्रेश करके दिखाता हूं, ठीक है, ऑप्शन आ चुका है। उसके बाद में मैंने क्या किया, यहां से थोड़ा सा एक बार कीबोर्ड पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर मैं जो माउस चला रहा हूँ वहां पर देखिए इस तरीके से मैंने क्या किया, रिफ्रेश के ऊपर मैंने सेलेक्ट किया। अब मुझे अगर रिफ्रेश करना है तो मैं कैसे करूंगा, देखिए एक बार माउस पर वापस आते हैं और माउस का मैंने क्या किया, यहाँ से लेफ्ट बटन को प्रेस किया, ठीक है, तो वहां से देखिए स्क्रीन से रिफ्रेश हो गया। तो माउस को आपको थोड़ा सा समझने की जरूरत है, बाकी बिल्कुल जैसे हम नॉर्मल कंप्यूटर चलाते हैं उसी प्रकार से लैपटॉप भी चलता है। लैपटॉप की थोड़ी सी डिटेल्स यहाँ पर मैं आपको और देता हूँ कि लैपटॉप के साइड में क्या होता है, स्पीकर्स कहाँ पर होते हैं, यूएसबी पोर्ट आपको कहाँ पर दिखाई देंगे। देखिए लैपटॉप के हम थोड़ा सा साइड में चलते हैं। यहाँ पर देखिए आपको पावर लाइट मिलती है। जब आपका लैपटॉप ऑन हो जाएगा तो यहाँ पर आपको पावर लाइट दिखाई देगी, इससे पता चलेगा कि आपका लैपटॉप ऑन है। अगर आप इसको वापस से फ्लिप भी कर देते हैं, बंद भी कर देते हैं, जैसे कि मैंने इसको क्या किया, इस तरीके से बंद कर दिया, लेकिन कैसे पता चलेगा कि लैपटॉप ऑन है, तो यहाँ पर आपको पावर लाइट्स दिखेगी। हर एक लैपटॉप की वैसे अलग-अलग जगह पर पावर लाइट्स होती है, तो आपको थोड़ा सा समझ लेना है। अब यहाँ पर देखिए आपको मेमोरी कार्ड लगाने का मिलता है और पास में यूएसबी केबल है और यहाँ पर आपको एक डीवीडी राइडर मिलता है। जब आपका लैपटॉप ऑन होगा इस तरीके से, अगर आपने इस लैपटॉप को खोल रखा होगा, उसके बाद में आपको क्या करना है, मान लीजिए अगर आपको कोई सीडी डीवीडी वगैरह इसमें डालनी है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस तरीके से एक बार इसको क्लिक करेंगे तो अंदर से आपका जो डीवीडी राइडर है वो यहाँ पर ऐसा स्लॉट बनेगा। यहाँ पर आप अपना डीवीडी सीडी जो भी आप डालना चाहते हो विंडोज इंस्टॉल करने के लिए वो आप कर सकते हो। इस तरीके से आप इसको बंद कर दो। अब यहाँ पर देखिए आपको उसी प्रकार से यहाँ पर भी अपने ईयरफोन या फिर ऑडियो जैक लगाने के लिए ऑप्शन मिलता है। उसी प्रकार से यहाँ पर यूएसबी दे रखा है, जैसे कि अगर आप पेन ड्राइव वगैरह लगाना चाहते हैं। पास में यहाँ पर देखिए आपको चार्जिंग सॉकेट मिलता है। अगर आप अपने लैपटॉप को चार्ज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको लैपटॉप की चार्जिंग पिन लगा देनी है। उसी के पास में आपको लाइट भी मिलती है, जैसे चार्ज होने शुरू हो जाएगा लाइट जल जाएगी। उसी प्रकार से यहाँ पर थोड़ा सा फैन होता है एयर कूलिंग के लिए। उसके बाद में मैं आपको दिखाता हूँ इस लैपटॉप को बंद करके यहाँ पर नीचे आपको स्पीकर शो करेंगे। स्पीकर जो होते हैं जिससे कि आपको आवाज़ सुनाई देगी। और ये जो लैपटॉप है वो एक सिंपल लैपटॉप है, ठीक है। आशा करता हूं दोस्तों आज का हमारा यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और शुरुआत से आपने लैपटॉप को चलाना सीख लिया होगा। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। और अगर आप कंप्यूटर कैसे चलाते हैं सीखना चाहते हैं तो ऊपर I card पे क्लिक करके आपको कंप्यूटर कैसे चलाते हैं वीडियो मिलेगा हमारा, और इस, उस वीडियो को ज़रूर आप देखें। और यह वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कर दें। फिर मिलते हैं ऐसे नए वीडियोज़ के साथ। नमस्कार।